Good morning बच्चो! Glow of Physics में आप सब का स्वागत है प्यारे बच्चो, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है, pH values of some common substances तो प्यारे बच्चो, आज जो है हम कुछ पदार्थों के pH मान के बारे में आपको बताने वाले हैं बच्चो तो प्यारे बच्चो एक तरफ हमने solution लिया है और दूसरे तरफ हमने pH लिया है तो प्यारे बच्चो पहला जो है आपके screen पर है पहला है concentrated hydrochloric acid जो concentrated hydrochloric acid होती है उसका pH होता है एक आप देख रहे होंगे बच्चो concentrated hydrochloric acid का pH कितना होता बच्चो एक dilute hydrochloric acid का pH होता है sorry बच्चो concentrated hydrochloric acid का pH सुन्य होता है dilute hydrochloric acid का pH एक होता है gastric juices जो हमारे stomach में होता है उनका pH 1.4 होता है lemon juice का pH होता है 2.5 vinegar का जो सिरका है उसका pH होता है 4 tomato juice का pH होता है 4.1 coffee जिसका pH होता है 5 soft drinks इनकी pH होता है 6 milk दूद बहुत महत्वपूर है इसका pH होता है 6.5 pure water जिसका pH होता है 7 और ये neutral होता है बच्चो saliva जिसका saliva before meals माना खाने से पहले जो हमारा लार है उसका pH होता है 7.4 saliva after meals खाना खाने के बाद जो हमारा लार है उसका pH होता है 5.8 blood बहुत important है blood का pH होता है 7.4 eggs जो अंडे होते हैं उनका pH होता है 7.8 toothpaste का जो pH होता है वो होता है 8 backing soda solution का होता है 8.5 washing soda solution का होता है 9 milk of magnesia जिसको antacete के रूप में परियोग करते हैं उसका pH होता है 10.5 dilute sodium hydroxide ये जो है आपके screen पर है बच्चो ये देखे बच्चो dilute sodium hydroxide ये जो है आपके screen पर है dilute sodium hydroxide का pH होता है 13 और सबसे ज़्यादा pH होता है concentrated sodium hydroxide का pH होता है 14 तो प्यारे बच्चो ये table आप चरूर याद रखेंगे और ये आपको जीके में भी आईगा बच्चो तो प्यारे बच्चो चैनल का बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद यदि आपने चैनल को subscribe ने क्या है तो चैनल को subscribe कर दें ब्यल आइकन को press करते वे notification ओन कर दें ताकि glow of oxygen के द्वारा बनने वाली जो है उप्यू की वीडियो आप तक पहुं सके पुन हो आपका बहुत बहुत धन्यवाद